गैस जब इंसान के बनने लगती है तो फिर ये मान के चलिए कि उसको कुछ भी नहीं भाता। अगर उसकी फेवरेट चीज़ भी उसके सामने रखी है तो अगर उसका गैस उसकी बनने लग गई है तो वो उसको भी बिल्कुल दूर हटा देगा। अक्सर आपने महसूस किया होगा कि आप कुछ भी खाते हैं पेट फूलने लगता है, और या फिर आप खाने से पहले ही आप इतने ज़्यादा कहेंगे कि सेटिस्फाई रहते हैं, सैचुरेटेड रहते हैं कि आपका दिल नहीं करता है खाने का। तो गैस की जो प्रॉब्लम है, गैस्ट्रिक जो प्रॉब्लम है, ये क्यों होती है, आइए जानते हैं डॉक्टर साहब से।
देखिए, gastritis जो होता है या गैस की जो प्रॉब्लम होता है, हमारी जो लेयर है अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने म्यूकस मेम्ब्रेन से बनाई है जो मुंह से लेके मोशन तक का। अब इसके अंदर कोई ख़राश पैदा हो जाए या इन्फेक्शन हो जाए, अगर समझो कि ये यहाँ पर ईसोफेगस में हो गया तो इसोफेजाइटिस कहते हैं, अगर पेट में हो गया तो उसको gastritis कहते हैं, अगर ये मोशन की जगह इन्हें रेक्टम वहाँ पर हो जाए तो उसको रेक्टाइटिस कहते हैं, नाम बदलता है।
जी। हम्म हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म
या आंतों में हो जाए तो इसको अल्सरेटिव कोलाइटिस भी कहते हैं।
जी।
तो ये सारे जो बीमारियां होते हैं हमारी खाने की गैर एतदाली की वजह से होती हैं।
जी जी।
अब खानों के अंदर जो है स्पाइसी फूड का ज़्यादा इस्तेमाल करना, ऑयल फूड का ज़्यादा इस्तेमाल करना, सिगरेट नोशी, शराब नोशी, इसके अलावा स्ट्रेस, यानी जितना स्ट्रेस बढ़ेगा इतना जो है गैस की प्रॉब्लम भी बढ़ेगी।
और टाइम पे शायद जो बेटाइम हम कभी भी कुछ भी खा लेते हैं।
बिल्कुल सही, क्योंकि एक रिसर्च आया है इस तरीके से कि वक्त के तौर पर अगर आज आपने दो बजे खाना खाया तो कल दो बजे आपको एच सी एल सिक्रेशन होगा, खाने का इंतज़ार करेगा और उस वक्त आपने खा लिया तो वो जो है बराबर हो जाएगा।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म।
अगर आपने गैर, जब एच सी एल सिक्रेशन नहीं उस वक्त आप खा रहे हो। और दूसरी बात क्या है कि एक ग़िज़ा जो है डाइजेशन होने हमें देना चाहिए, एक जो है होती रहती है, इसके अलावा फिर हम दूसरे खाते हैं, फिर तीसरा खाते हैं, तो ऑटोमेटिकली जो डाइजेशन हो रहा है उसको स्टॉप करके वो फिर दूसरे पे काम शुरू करता है।
जी जी।
इस वजह से क्या होता है कि इंटेस्टाइन के जो लेयर्स होते हैं उसके अंदर गंदगी जाके जमा हो जाती है और बड़े बड़े बीमारियां पैदा करते हैं।
जी।
गैस का पैदा होना, इसे डकार जिसको कहते हैं, ये एक अलामत है, अंदर बीमारी की एक अलामत है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
हम क्या करते हैं, कोई भी एक, मैं दवा का नाम लेना नहीं चाहता, जैसे एलोपैथी की एक दवा है जो कि अभी बैंड हुई है तकरीबन पंद्रह बीस दिन के पहले, कि वो दवा से आज रिसर्च से ये साबित हुआ है कि वो दवा खाने से, जो बिल्कुल फेमस दवा है, कि कैंसर फॉर्म होता है।
अच्छा।
तो हमारे पास क्या है कि बहुत आसान Unani के अंदर ऐसे दवाएं मौजूद हैं जो gastritis का, अल्सरेटिव कोलाइटिस का, पेप्टिक अल्सर का जो है गैस खारिज करने के लिए बेहतरीन दवाएं हैं, घरेलू नुस्खे हैं, घरेलू दवाएं हैं, एक परसेंट भी जो है उसका नुकसान नहीं है, बिल्कुल फ़ायदा होता है। परमानेंट तौर पर अल्लाह अल्लाह अगर चाहेगा तो अच्छा भी हो जाएगा।
लेकिन डॉक्टर साहब, हमारा जो वर्किंग कल्चर ऐसा हो गया है, जो लिविंग स्टाइल है हमारा इस तरीके का हो गया है, आप खाने पीने की ही बात कर रहे हैं, अब अक्सर हम क्या करते हैं कि जो बेसिक हमारे खाने की चीज़ें हैं उसको छोड़कर चाय और कॉफ़ी पर ज़्यादा ध्यान देते हैं और रोटी खाने के बजाय, सैलड खाने के बजाय हम सोचते हैं कि बस जल्दी से चाय मिल जाए, उसमें हम आपको सेटिस्फाई कर लेते हैं।
जी।
या तो हम साइकी किस लेवल पर पहुँच गए हैं कि हमें ऐसा लगता है कि चाय पी के बस अब सब सही हो जाएगा, अब हमारा दिमाग काम करने लगेगा। ये भी तो सबसे बड़ी मेरे ख्याल से एक वजह हो सकती है गैस की।
जी, ज़्यादा देखिए, चाय का भी कैसा है कि चाय फ़ायदा करने वाली चीज़ है, नुकसान करने वाली चीज़ नहीं। मगर चाय हम किसको कहते हैं, अगर आप हिंदुस्तान छोड़ के अगर बाहर चले जाओगे, मैं गया था चाइना तो मुझे ला के पूछा गया कि आपको क्या चाहिए चाय, बोले ठीक है चाय लेते हैं। तो उन्होंने क्या किया, गर्म पानी में आ, कुछ पत्ते थे, इमीडिएटली उन्होंने तोड़ा और गर्म पानी में डाल के दे दिया कि डॉक्टर साहब चाय लीजिए।
हम्म हम्म।
ये असल चाय होती है जिसको हम जो है कोई भी मिंट के पत्ते होते हैं उसको डाल के पीते हैं, ये असल चाय है जो कि फ़ायदा करती है।
जी। हम्म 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 हम्म।
मगर हमारे कल्चर के अंदर जो चाय है कि जो है डिकॉशन बना के दूध डाल के जो चाय पीती हैं, वो चाय गैस पैदा करती है। आप डिकॉशन को अलग से पी सकते हैं, ब्लैक टी, या गर्म पानी को अलग से, दूध को अलग से। जब मिक्स करते हैं तो हमारी जो है पूरी गड़बड़ हो जाती है, सिस्टम ख़राब हो जाती है।
यानी कि वो जो उन सब चीज़ों का मिजाज है वो भी अलग अलग है और वो मिलकर एक प्रॉब्लम क्रिएट करता है।
मिक्स मिक्स होती है तो प्रॉब्लम क्रिएट करती है, अलग अलग लेने से नहीं प्रॉब्लम करती है।
जी जी। हम्म हम्म हम्म।
कॉफ़ी नुकसान ज़्यादा करती है, अगर ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं तो वो नुकसान करती है, कम का इशू नहीं है।
हम्म हम्म।
मगर चाय का जो हमारा मसला है कि खाना खाने के फ़ौरन बाद जो चाय पीते हैं, ख़ासकर जो हैदराबाद के जो लोग होते हैं उनके घरों के अंदर ही एक आदत है, नाश्ते के बाद चाय, दोपहर के खाने के बाद चाय, रात के खाने के बाद चाय। ये चाय पीने से खाना फ़ौरन बाद सही तौर पर डाइजेशन नहीं होता और जो ग़िज़ा हमारी बॉडी को मिलना चाहिए वो नहीं होता।
जी।
तो जिसकी वजह से आप देखेंगे जो लोग चाय पीते हैं उनका पेट बड़ा रहेगा।
हम्म हम्म।
हमारे पास कई पेशेंट आते हैं, डॉक्टर साहब मुझे बहुत ज़्यादा मोटापा है, आप जो है थोड़ा सा जो है कुछ दवाएं दीजिए। मैं कहता हूँ कि दवा तो मैं दूंगा इंशाल्लाह अगर ज़रूरत पड़ी तो, मगर आप कम अज़ कम अपने फूड को चेंज करो। जैसा मतलब गैस की चीज़ें हैं उसको अवॉइड करो, और जो है जैसा चाय बार बार पीने का जो मसला रहता है हमारा रिवाज में है, इसको अवॉइड करो, एक्सरसाइज करो, तब जाके भी वो ठीक कहीं ना कहीं जो है ओबेसिटी वगैरह जो है वो भी ठीक हो सकती है इंशाअल्लाह।
बिल्कुल। हम्म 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 हम्म।